हेलो फ्रेंड्स आइम चेंपियन महिपल आज हम HTML में Table की Properties के बारे में जानेंगे दो Properties के बारे में जानेंगे First है Cell Padding ये दूसरी है Cell Spacing तो सबसे पहले मैंने यहां पर एक Table Create किया इसके अंदर 3 rows है और मैंने दो Properties में यूज़ की दो Attributes Cell Padding दोनों को मैंने 55 pixels allocate करवाए Cell Padding क्या करता है Cell Padding Space देता है Cell के As और Text के बीच में जितना भी हम ज्यादा Increase करेंगे Cell के Text और जो Edge है उसके बीच में Space बढ़ जाएगा Cell Spacing होती है दो Cell के बीच में कितना Space रहेगा तो आईए इसकी Output देखने है यह इसकी Output तो अगर मैं इसको Change करता हूँ Cell Spacing को Increase कर देता हूँ 25 कर दिया तो यह देखे क्या होगा Cell के बीच में Space जो है वह Increase हो गया तो अगर मैं Cell Padding Increase करता हूँ तो क्या होगा तो देखते हैं इसकी Output यह देखे Cell का जो Cell Space है वह कम है Cell Padding यह रही यह Increase हो गए तो यह है Cell Spacing Cell Padding जो की है Table की Properties तो यह रहुआ जो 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 कर दो करते बीच